Hello everyone, welcome to class number 27 of the topic MS Excel. So आज के क्लास में हम डिस्कस करेंगे और एक interesting advanced topic MS Excel का। सो, आज के क्लास का हमारा डिस्कशन का टॉपिक होगा डेटा वैलिडेशन। ये data validation tool क्या है, data validation tool को हम MS Excel में क्यों और कैसे यूज कर सकते हैं उसके बारे में आज के क्लास में हम कंप्लीट डिस्कशन करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं डिस्कशन और जानते हैं इस पर्टिकुलर टॉपिक के बारे में। तो सबसे पहले हमें जानना पड़ेगा ये data validation tool है क्या। ये एक ऐसा टूल है जिसको यूज करके हम क्या कर सकते हैं, एक पर्टिकुलर सेल में किस तरह का वैल्यू इंसर्ट हो सकता है और किस तरह का वैल्यू इंसर्ट नहीं हो सकता वो हम डिफाइन कर सकते हैं। By using data validation tool we can provide restriction to a cell that what kind of value user can insert and what kind of value user cannot insert. एक पर्टिकुलर सेल में यूजर किस तरह का वैल्यू इंसर्ट कर सकता है, किस तरह का वैल्यू इंसर्ट नहीं कर सकता, वो हम डिफाइन कर सकते हैं जिस टूल को यूज करके, उस टूल को बोलते हैं data validation tool. ओके, तो data validation tool को यूज करके हम क्या कर सकते हैं, एक पर्टिकुलर सेल में किस तरह का वैल्यू इंसर्ट हो सकता है, किस तरह का वैल्यू इंसर्ट नहीं हो सकता, वो हम डिफाइन कर सकते हैं, वो रेस्ट्रिक्शन हम प्रोवाइड कर सकते हैं उस पर्टिकुलर सेल में। चलो देखते हैं कैसे कर सकते हैं। एक सिंपल एग्जांपल लेते हैं तो और ज्यादा आसान तरीके से समझ आ जाएगा। तो यहाँ पे हमने दो कॉलम लिया, एक नेम एक मार्क। ओके, तो यहाँ पे कुछ नेम ले लेते हैं। तो हमने यहाँ पे चार स्टूडेंट्स के नेम लिए, यहाँ पे कुछ मार्क्स ले लेते हैं। ओके, तो हमने यहाँ पे कुछ मार्क ले लिया। तो अभी हम यहाँ पे क्या करते हैं, डेटा वैलिडेशन अप्लाई करने की कोशिश करते हैं मार्क कॉलम में। तो मार्क कॉलम के जितने भी सेल्स में हमें रेस्ट्रिक्शंस अप्लाई करने हैं उतने को पहले सिलेक्ट कर लेंगे। उतने को पहले सिलेक्ट करने के बाद हमें यहाँ पे क्या अप्लाई करना होता है, हमें अप्लाई करना होता है data validation tool. तो data validation tool अप्लाई करने के लिए हमें कौन से टैब में जाना पड़ेगा, मेन्यू बार, मेन्यू बार में जो डाटा टैब है, डाटा टैब में जाना पड़ेगा। डाटा टैब में जाने के बाद वहां पे डाटा टूल्स ग्रुप के अंदर डाटा वैलिडेशन कमांड का एक ऑप्शन है, उसमें क्लिक कर देना है। ओके, उसमें क्लिक करने के बाद वो पूछेगा कि इस पर्टिकुलर सिलेक्टेड सेल में हम यूजर को किस तरह का वैल्यू इंसर्ट करने के लिए अलाउ करना चाहते हैं। अगर हर तरह का वैल्यू इंसर्ट करने के लिए अलाउ करना चाहते हैं तो यहाँ पे एनी वैल्यू रहने देंगे।
हम चाहते हैं कि मार्क में सिर्फ होल नंबर्स ही इंसर्ट हो, पॉइंट वैल्यूज इंसर्ट ना हो। अगर कोई पॉइंट वैल्यूज इंसर्ट कर रहा हो तो उसको वो एक्सेप्ट ना करे। ओके, हम चाहते हैं सिर्फ होल नंबर्स ही इंसर्ट हो, तो मैंने होल नंबर दे दिया। उसके बाद डाटा कितने से कितने के अंदर का होल नंबर इंसर्ट हो सके। सपोज 80 मार्क का एग्जाम हो रहा है, कोई by mistakely out of 100 count करके इंसर्ट कर दे रहे हैं। ओके, तो यहाँ पे कोई 90 मार्क इंसर्ट करेगा तो, तो इनवैलिड हो जाएगा, क्योंकि टोटल एग्जाम तो 80 मार्क्स का है। तो यहाँ पे मिनिमम कितना मार्क्स इंसर्ट हो सकता है एंड मैक्सिमम कितना मार्क्स इंसर्ट हो सकता है वो यहाँ पे हम डिफाइन कर देंगे। उसके बाद हम यहाँ पे ओके ऑप्शन में क्लिक कर देंगे। हो गया, हो गया ना। अभी ये चार सेल्स में तो हमने मार्क इंसर्ट कर लिया है। ये पांचवा सेल में आते हैं, यहाँ पे डाटा इंसर्ट करने की कोशिश करते हैं। ओके, यहाँ पे और एक स्टूडेंट का नाम लेते हैं रोनित। सपोज इसका मार्क मैं इंसर्ट करने की कोशिश कर रहा हूँ 81, तो क्या वो 81 एक्सेप्ट करना चाहिए? क्योंकि टोटल एग्जाम का मार्क कितना है 80, तो क्या 81 एक्सेप्ट करना चाहिए? चलो एंटर प्रेस करते हैं, क्या दिखा रहा है? This value does not match the data validation restriction defined for this cell. इस पर्टिकुलर सेल के लिए जो रेस्ट्रिक्शन दिया गया है उसके हिसाब से ये मैच नहीं कर रहा, तो इसीलिए वो क्या कर रहा है, हमें चेंज करने के लिए बोल रहा है। ओके, तो इसको हम फिर चेंज करेंगे। देखो अगर 80 लेते हैं तो 80 को अलाउ करना चाहिए। देखो एंटर प्रेस किया, इजीली 80 को एक्सेप्ट कर लिया बिना कोई चेंजेस करने के लिए बोल के। ओके, उसके बाद और एक स्टूडेंट का नाम लेते हैं, वहां पे हम मार्क फिर से इंसर्ट करने की कोशिश करते हैं 95, क्या वो लेगा? नीचे आ जाते हैं, देखो क्या दिखा रहा है, ये वैल्यू डाटा वैलिडेशन रेस्ट्रिक्शन के हिसाब से इस सेल में मैच नहीं कर रहा, इसको चेंज करने के लिए बोल रहा है, तो इसको हमें सिंपली चेंज करना है और जो एग्जैक्ट मार्क है वही इंसर्ट कर देना है। ओके, उसके बाद और एक स्टूडेंट का मार्क यहाँ पे लेते हैं और नेगेटिव में मार्क इंसर्ट करने की कोशिश करते हैं। तो हमारा जो रेंज था इस पर्टिकुलर सेल्स के लिए वो था 0 से 80 के अंदर, तो माइनस फिफ्टी सिक्स तो उसके अंदर नहीं आता, तो क्या इस वैल्यू को वो एक्सेप्ट करना चाहिए? नहीं। एंटर प्रेस करेंगे, अगेन वही सेम एरर दिखाएगा, तो हमें यहाँ पे चेंजेस करने के लिए बोलेगा और सिंपली हमें यहाँ पे चेंजेस करने से वो वैल्यू इजीली एक्सेप्ट कर लेगा। ओके, सो पता चला data validation tool का काम क्या है। By using data validation tool we can define restriction on a particular cell that what kind of value user can insert. एक पर्टिकुलर सेट ऑफ सेल्स में यूजर किस तरह का वैल्यू इंसर्ट कर सकता है, वो रेस्ट्रिक्शंस हम प्रोवाइड कर सकते हैं जिस टूल को यूज करके, उस टूल को बोलते हैं data validation tool.
ओके, सो I think आप लोगों को इजीली समझ आ चुका है ये data validation tool क्या है और ये data validation tool हम कहाँ पे और कैसे यूज कर सकते हैं। I think आप लोगों को अच्छे से प्रैक्टिकली समझ आ चुका है। तो नेक्स्ट क्लास में हम डिस्कस करेंगे ऐसे और कुछ टॉपिक के बारे में। आज के लिए इतना ही। Thank you.